तो हमें अपने जीवन के प्रति उत्सहा जगाना है कभी अपने मन में ऐसा आता है कि मैं कितना भागशाली हूं कि मनुष्य बना मनुष जीवन जीने की खुशी तो सब भोगते हैं लेकिन मन में कभी ऐसा हाल सुत्पन होता है कि मैं लोक में कितना भागशाली हूँ कि मनुष बना कभी ऐसा भाव बहुत कम लोगों को आता है क्योंकि ऐसा चिंतन ही हमारा नहीं जाता जबकि देखो दुनिया में हमारा इस्थान कितना उचा है हम सब्दों में कह लेते हैं कि मनुष जीवन सबसे स्रेष्ट है पर संत कहते हैं ये सब्दों की अभी विक्ति नहीं होनी चाहिए अंतर की अनुभूती बननी चाहिए सब्दों की अभीवेक्ति से मानो जीवन सब से स्रेष्ट है मनुष जीवन सुदेवताओं को भी दुरलब है ये कहे देना बहुत सरल है अरे मैं जगत का स्रेष्ट तम प्रानी हूँ प्रकृति की सर्व स्रेष्ट कृति के रूप में हूँ ये अनभव हमें होना चाहिए और ये अनभूति होगी कब जब हम अपने से इतर अन प्रानियों पर दृष्टी डालेंगे तब थोड़ा पेड़ पौधों को देखो वो भी प्रानी है और तुम भी प्रानी हूँ एक इंद्रियों के पास तो भासा ही नहीं है, बानी नहीं है, दो इंद्री, तिन इंद्री, चार इंद्री, पंचे इंद्री हैं, उनके पास बानी तो है पर भासा नहीं है, वो लाचार है, मूख है, हर बात के लिए पराधीन है, तुम मनुश्य हो, तुम में प्रकृति ने सबल हाथ दिये सबल पाओं दिये अपनी अभीवक्ति के लिए नकिवल बोली दी अपी तु बोली के साथ साथ भासा भी दी तुम चाहे जो चाहे जिससे चाहे जब जो कुछ भी बोल सकते हो अपनी भावनाओं को अभीवक्त कर सकते हो और सबसे बड़ी बात इन सब के साथ तुम्हारे लिए एक ससकता मन बिला ऐसा मन जिसके बल पर तुम बहुत कुछ विचार कर सकते हो सब कुछ आगे बला सकते हो संसार के अन प्रानियों की तुलना में अगर देखा जाए तो हमारे पास कुछ भी नहीं है न तो हमारे पास हाती जैसा बल है न घोले जैसी शक्ती है न चिता जैसी चपलता है न सेर जैसा पराक्रम है कुछ भी है क्या? कुछ भी नहीं हमारी देशा तो ये है एक बिच्छु भी काट ले तो तिल बिला जाए बिच्छु की बात तो बहुत दूर है एक मच्छ भी हमें हिला डालता है हिला डालता है? हम और सब दिरिष्टी से देखा जाए तो प्रकृति की अन्यप्रानी हमसे स्रेष्ट है है की नहीं है? हमसे स्रेष्ट है संसार के अन्य प्राणी सब हम से स्रिष्ट है लेकिन फिर भी मनुष्य सर्वस्रिष्ट है क्यों क्यों कि मनुष्य के पास ऐसा मन है जिसके बल पर वो हाती पर भी अंकुस लगा सकता है गोले पर भी लगाम लगा सकता है चीता और सेल को भी अपने फंदे में बांध सकता है यह शक्ति हमारे पास है अपने आपको भाग गिशाली शमझो किस धर्ती में सर्वसेष्ट प्रानी मैं हूँ प्रकृति की सर्वसेष्ट कृति के रूप में मैं हूँ प्रक्ते ने मुझे दुनिया की सारी सेष्ट सक्तियां प्रदान की है मेरे पास इसी छमता और शक्ति है जब मेरे पास सर्वसेष्ट उपलब्द है तो मुझे सर्वसेष्ट करना चाहिए बस इसी का नाम ओज है इसी उत्साह का अलाम ओज है जब मैंने सर्वसेष्ट पाया है तो मुझे उसे सर्वसेष्ट के लिए लगाना चाहिए और अपने जीवन का सर्वसेष्ट करने का पुर्शार्त जगाना चाहिए मैं मनुष्य जीवन को पाकर के भी ऐसे ही बरबाद करता हूँ विर्थ के कारियों में उसे खपता हूँ तो अपने जीवन में कोई शार तत को कभी हासिल नहीं कर पाऊंगा मुझे चाहिए कि मैं मनुष्य बना हूँ तो इस मनुष्यता का पूरा रसलू आनंदलू जो मेरे पास है उसका पूरा दोहन करूँ